नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS study trick YouTube channel में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि रोज़ की तरह हमने जो आपको क्वेश्चन दिए अभ्यास के लिए, आप सभी ने उत्तर बताने का बहुत अच्छा प्रयास किया है। यहाँ पर हम आपको उन उत्तरों का जो है प्रश्न, जो प्रश्न है उनका उत्तर बताने का यहाँ पर प्रयास कर रहे हैं। तो देखते हैं हमारे जो प्रश्न हैं उनके बारे में। तो पहले आपसे निवेदन करूंगा कि बहुत सारे video IAS study trick YouTube channel में जो है अपलोड हैं, आप यहां से संधि देख सकते हैं और भी सारे वीडियो हैं, बहुत सारे वीडियो यहां पर हैं और सभी के बहुत अच्छे खासे व्यूज़ हैं, सभी लोगों ने बहुत अच्छा देखा है इनको और बहुत अच्छे से समझा भी है। तो आपसे निवेदन करूंगा कि आप भी देख लें। तो बिना विलंब के स्टार्ट करते हैं आज की कम्युनिटी जो है प्रश्नों के लिए। तो आज जो हमारे प्रश्न पूछे गए थे, सबसे पहले जो पूछा था कि वर्ण रत्नाकर, जी हाँ दोस्तों, वर्ण रत्नाकर आपको बताना था कि किसकी रचना है। यहाँ पर चार विकल्प आपके सामने मौजूद थे और सबसे ज़्यादा जो बताया है वो ज्योतिरीश्वर ठाकुर बताया है वर्ण रत्नाकर का, जो कि ये ज्योतिरीश्वर ठाकुर है वो सही है, ज्योतिरीश्वर ठाकुर है ना। वर्ण रत्नाकर की रचना किसने की है? ज्योतिरीश्वर ठाकुर की की है। अब बात आती है सबसे पहला जो विकल्प दिया है, कौन सा दिया है? सबसे पहला विकल्प दिया है दामोदर पंडित। और दामोदर पंडित की एक आपने उक्ति व्यक्ति प्रकरण, उक्ति व्यक्ति प्रकरण पढ़ी होगी, है ना। उक्ति व्यक्ति प्रकरण एक रचना है जो दामोदर पंडित की है। और सेकंड जो आपने देखी होगी नाभादास की, तो ये नाभादास की जो रचना है वो आपने भक्तमाल पढ़ी होगी, भक्तमाल पढ़ी है सभी ने, भक्तमाल ये नाभादास की रचना है भक्तमाल। और केशवदास की आपने छंदों का अजायब घर रामचंद्रिका केशवदास की प्रमुख रचना है। तो इस प्रकार से चार ही विकल्प के हमें पता चल जाती है कि दामोदर जो पंडित है उनकी उक्ति व्यक्ति प्रकरण हो जाएगी, ज्योतिरीश्वर ठाकुर की वर्ण रत्नाकर, नाभादास की भक्तमाल हो गई और केशवदास की जो है कौन सी हो गई, रामचंद्रिका हो गई, जिसे कि छंदों का अजायब घर कहा जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा था कि 2017 का जो व्यास सम्मान है वो किसे मिला है। 2017 का आपको व्यास सम्मान बताना था और बहुत से लोगों ने कृष्णा सोबती को बताया है व्यास सम्मान के लिए। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि कृष्णा सोबती को जो व्यास सम्मान मिला था वो कब मिला था, 2007 में मिला था। 2007 में कृष्णा सोबती को मिला और सुनीता जैन को मिला 2015 में और रतन मोहन झा को 2016 में और ममता कालिया को मिला है 2017 में ये व्यास सम्मान। और सभी लोगों ने क्या लगाया है, तिहत्तर परसेंट जो लोग हैं उनने कृष्णा सोबती को लगाया है और जबकि कृष्णा सोबती को 2017 का क्या मिला है, ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। तो यहाँ पर ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सुमित्रा नंदन पंत को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। जी हाँ दोस्तों, तो बहुत सारे लोगों ने चिदम्बरा के लिए लगाया है। जी हाँ, तो ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है चिदम्बरा को सबसे पहले उन्नीस सौ अड़सठ में।
और बात करें कि उर्वशी के लिए जो है रामधारी सिंह दिनकर को बहत्तर में मिला और अठहत्तर में किसे मिल गया, फिर अठहत्तर में अज्ञेय जी को मिल गया, कितनी नाव में कितनी बार, और बयासी में मिला किसे, महादेवी वर्मा को यामा के लिए मिला। तो इस प्रकार से ज्ञानपीठ पुरस्कार की अगर बात करें तो ज्ञानपीठ पुरस्कार को चार रचनाओं के लिए मिला। उसके बाद जो है बयासी के बाद संपूर्ण संपूर्ण साहित्य संपूर्ण साहित्य के लिए एक ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाने लगा। तो चार रचनाओं के लिए इस प्रकार से मिला था एक ज्ञानपीठ पुरस्कार। बात करें सुमित्रा नंदन पंत की तो पल्लव, ग्राम्या और कला और बूढ़ा चांद, ये सुमित्रा नंद की प्रमुख रचनाएं हैं। और कला और बूढ़ा चांद के लिए सुमित्रा नंदन पंत जी को जो है 1960 में क्या मिला था, 1960 में इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों की नई दिल्ली में विश्व हिंदी सम्मेलन कब हुआ? जी हाँ दोस्तों, विश्व हिंदी सम्मेलन आपको पता होगा कि जो राष्ट्रीय प्रचार समिति वर्धा है, इसकी अनुशंसा पर जो है विश्व हिंदी सम्मेलन का एक संगठन बनाया गया, जिसका सचिवालय कहाँ है, मॉरिशस में है विश्व हिंदी सम्मेलन का। और विश्व हिंदी सम्मेलन की शुरुआत 1975 कब से हुई है? उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचहत्तर से जो है विश्व हिंदी सम्मेलन की शुरुआत हुई। और 1975 में प्रथम बार प्रथम बार जो इसका आयोजन हुआ विश्व हिंदी सम्मेलन का, वो हुआ था कहाँ पर? नागपुर में। नागपुर में हुआ था सबसे पहले। और नागपुर के बाद जो है अगर बात करें तो छिहत्तर में हुआ था कहाँ? मॉरिशस में। छिहत्तर में मॉरिशस में। और तिरासी में जो हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? अपने नई दिल्ली में जो है हुआ था तिरासी में, उन्नीस सौ तिरासी में। और बात करें कि तिरानवे की बात करें तो तिरानवे में फिर से मॉरिशस में हुआ। और छियानवे में बात करें तो ये त्रिनिदाद, त्रिनिदाद में हुआ था। और निन्यानवे में लंदन में, और 2015 में फिर भारत के भोपाल में हुआ। तो इस प्रकार से हमें ये विश्व हिंदी सम्मेलन को भी अच्छे से याद करना है। तो 2015 में हुआ और 2018 का जो हुआ है वो हुआ है मॉरिशस में, है ना। तो विश्व हिंदी सम्मेलन भी हमें यहाँ पर पता चल जाते हैं। बहुत से लोगों ने तिरासी लगाया था और तिरासी वास्तव में सही है। और नेक्स्ट है संस्कृति के चार अध्याय। आपको संस्कृति के चार अध्याय बताना है, किसकी ये रचना है संस्कृति के चार अध्याय। दिनकर को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, ये प्रश्न है। तो संस्कृति के चार अध्याय के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। और उर्वशी के लिए हमने बताया था आपको संस्कृति के चार अध्याय इसका सही हो जाएगा। साहित्य अकादमी पुरस्कार इन्हें मिला उन्नीस सौ उनसठ में। उन्नीस सौ उनसठ में इन्हें क्या मिला? साहित्य अकादमी। और उर्वशी, उर्वशी के लिए इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला उर्वशी के लिए। कब मिला था उर्वशी के लिए? बहत्तर में मिला था, उन्नीस सौ बहत्तर में। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और रश्मि रथी, उर्वशी और हुंकार, ये चारों रचनाएं कौन की हैं? ये संस्कृत दिनकर जी की हैं। और दिनकर जी को आपको पता होगा कि अनल कवि कहा जाता है और अधैर्य का कवि भी इन्हें कहा जाता है। तो अच्छे से इनको पढ़ना है दिनकर जी को। बात करें केदारनाथ, केदारनाथ सिंह। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा केदारनाथ सिंह, इनकी एक रचना है अकाल में सारस। अकाल में सारस और केदारनाथ सिंह ये करंट से संबंधित हैं। इनका 2018 में क्या हो गया?
इनका 2018 में दोस्तों इनका निधन हो गया। 2018 में क्या होगा? केदारनाथ सिंह का निधन हो गया। कब हो गया? 2018 में। और इन जो केदारनाथ सिंह हैं, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि तार सप्तक के कवि हैं, किस तार सप्तक के यहाँ पर पूछा है, तो ये तृतीय तार सप्तक, और तृतीय तार सप्तक उनसठ परसेंट लोगों ने तृतीय बताया है, जो कि सही है तृतीय। नेक्स्ट देखते हैं, शब्दार्थ शरीरम तावत काव्यम, काव्य की यह परिभाषा किसने दी है? 490 वोट इसमें पड़े हैं और बहत्तर परसेंट लोग बामन को मान रहे हैं, लेकिन इसका जो सही उत्तर है वो है आनंदवर्धन। आनंदवर्धन है क्योंकि शब्दार्थ शरीरम तावत काव्यम ये आनंदवर्धन की है, क्योंकि शब्द अगर हम सुनते हैं तो शरीर में क्या होती है, आनंद की अनुभूति होती है। तो यहाँ पर शब्द आपको दिख रहा हो, शब्द शरीरम, है ना। और जो आनंदवर्धन है आपको पता होगा ये ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक है आनंदवर्धन, है ना। ध्वनि भी हमारे कानों में जाती है, अच्छी अगर ध्वनि जाती है तो हमें आनंद की अनुभूति होने लगती है। तो इस प्रकार से इसको याद भी यहाँ पर कर लेंगे। बात करते हैं महेंद्र में संधि है। महेंद्र में आपको बताना था, आके बाद ई आ रहा है तो इसमें महाधन इंद्र हो जाएगा, मतलब एक गुण संधि हो जाएगी दोस्तों। तो छियासी परसेंट लोगों ने बताया है, क्या बताया है? गुण संधि बताया है यहाँ पर, तो इसका गुण संधि सही हो जाएगा महेंद्र में। नेक्स्ट देखें, तुलसीदास किसकी रचना है आपको बतानी थी। कुछ लोगों ने कमेंट किया कि तुलसीदास तो कवि का नाम है, रचना कैसे हो गई? ठीक है, लेकिन तुलसीदास जो रचना है वो किसकी है? निराला जी की है। और 45 परसेंट लोगों ने लगाया सुमित्रा नंदन पंत को, और कुछ ने तो तुलसीदास ही लगा दिया। तो इस प्रकार से जो निराला जी की रचना है वो तुलसीदास है, तुलसीदास निराला जी की रचना है। नेक्स्ट है मुक्तिबोध किसकी रचना है? जी हाँ दोस्तों, अब फिर कहेंगे आपकी मुक्तिबोध तो कवि का नाम है, मुक्तिबोध कहाँ से आ गई रचना? तो मुक्तिबोध उन्यासी परसेंट लोगों ने लगा दिया गजानन माधव मुक्तिबोध लगा दिया, लेकिन ये वास्तव में जो उपन्यास है वो जैनेन्द्र कुमार का उपन्यास माना जाता है मुक्तिबोध। ठीक है, तो ये मुक्तिबोध रचना हो गई, किसकी हो गई? जैनेन्द्र कुमार की हो गई। ये उपन्यास है जैनेन्द्र कुमार का मुक्तिबोध। अब आपको बताना है स्पर्श संघर्षी व्यंजन। जी हाँ दोस्तों, स्पर्श संघर्षी व्यंजन बताना है। तो इकहत्तर परसेंट जो लोग हैं वो जा रहे हैं उसमें संघर्षी की ओर। उसमें संघर्षी व्यंजन सा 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 हा होते हैं, जबकि चा छा जा झा ये स्पर्श संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा विकल्प नंबर सी, चा छा जा जा झा, है ना। तो नेक्स्ट देखें आघोष वर्ण कितने हैं। जी हाँ दोस्तों, आघोष वर्ण आपको बताना है, चार विकल्प आपके सामने मौजूद हैं। सबसे ज़्यादा लोगों ने तेरह बताया है आघोष वर्ण, तेरह जो है वो आघोष वर्ण है, तो तेरह जो है वो सही है। और साघोष वर्णों की जो संख्या है वो कितनी है? तैंतीस है।
और बात करें काई की, अल्प प्राण और महाप्राण। अल्प प्राण और महाप्राण आपने पढ़े होंगे। अल्प प्राण कितने होते हैं? अल्प प्राण होते हैं दोस्तों कितने? अल्प प्राण कैसे गिने जाते हैं? अल्प प्राण एक तीन पाँच होते हैं, वर्ग के एक तीन पाँच होते हैं, मतलब अल्प प्राण कितने हैं? बीस हैं। और महाप्राण की जो संख्या है वो है पंद्रह। तो इस प्रकार से हमें महाप्राण वर्ग के द्वितीय और चतुर्थ अक्षर जो होते हैं वो महाप्राण होते हैं, है ना। तो इस प्रकार से आपको देखना है। तो पंद्रह जो हैं बहुत अच्छे से हमने जो है वर्णों के वीडियो डाले हैं। वर्ण का जो वर्णमाला का वीडियो है वो भी आप देख सकते हो, उसमें बताया है बहुत अच्छे से। नेक्स्ट है मात्रा उच्चारण काल के आधार पर आपको स्वर बताने थे यहाँ पर। तो ज़्यादा लोगों ने चार बताए हैं मात्रा उच्चारण और काल के आधार पर। तो इसका जो उत्तर जो सही है वो है तीन। अठारह परसेंट लोगों ने ही इसका सही उत्तर बताया है मात्रा उच्चारण काल के आधार पर। आपको पता होगा कि ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर जो होते हैं वो मात्रा उच्चारण काल के आधार पर इस प्रकार से तीन प्रकार के ये स्वर माने जाते हैं। नेक्स्ट है अथ का विलोम। अथ का विलोम जो है बताया सभी लोगों ने, अट्ठासी परसेंट लोगों ने इति बताया, तो ये इति ही सही हो जाएगा अथ का विलोम। नेक्स्ट देखते हैं अधम। अधम का विलोम आपको बताना था, सधम, उत्तम, सधर्म या धर्म। तो सधम बताया है बहत्तर परसेंट लोगों ने, जो कि गलत है, क्योंकि जो अधम का सही उत्तर है वो है उत्तम। अधम का जो विलोम होता है वो उत्तम होता है। नेक्स्ट है वर्तनी की दृष्टि से आपको सही बताना था, वर्तनी की दृष्टि से तो यहाँ पर सही बताया है 95 लोगों ने ज्योत्सना को सही बताया है, वर्तनी की दृष्टि से सही और शुद्ध शब्द माना जाता है। अब नेक्स्ट बताना था आपको कि उस शब्द का नाम बताइए जिनमें परिवर्तन नहीं होता। अब परिवर्तन नहीं होता, हमने बताया था, कल भी हमने पूछा था कि अविकारी और बेकारी ये दो प्रकार के शब्द होते हैं। अविकारी शब्द मतलब जिनमें क्या है, विकार उत्पन्न नहीं होता, और बेकारी शब्द जिनमें विकार उत्पन्न होता है। तो अविकारी जो शब्द हैं वो क्रिया विशेषण आता है अविकारी शब्दों में, और इनमें क्या नहीं होता, अविकारी शब्दों में परिवर्तन नहीं होता। और जबकि संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण इकाई के उदाहरण हैं, विकारी शब्द के हैं। लिंग, वचन, कारक आदि के कारण जो है इनमें क्या हो जाता है, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण में परिवर्तन हो जाता है, और क्रिया विशेषण में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता, अर्थात ये अविकारी शब्द माना जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं पूर्वी हिंदी की कितनी बोलियां हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा कि जो पूर्वी हिंदी है, ये पूर्वी हिंदी की जो बोलियां आपको बतानी हैं वो कितनी बतानी है, आपने बताई हैं तिहत्तर परसेंट लोगों ने बताई हैं तीन, और तीन ही हैं पूर्वी हिंदी की। कितनी हैं? अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। इसका एक कोड है अब छत्तीसगढ़ी, इसका होगा अब छत्तीसगढ़ी। क्या होगा? छत्तीसगढ़ी।
छत्तीसगढ़ी, ठीक है, छत्तीसगढ़ी हो जाएगा। आ से हो जाएगा क्या? अवधि, बा से बघेली और छत्तीसगढ़ी से छत्तीसगढ़ी हो जाएगी। पूर्वी हिंदी की याद कर लेना। और इनमें से मूर्धन्य व्यंजन आपको बताने थे, सा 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 हा बताने, तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि ऊष्म व्यंजन है और हा जो है वो कंठ है। उसके बाद सा, शक्कर वाला जो सा है ये कौन सा है? ये तालु है। और जो षटकोण वाला ये सा है ये क्या है? ये मूर्धा है। और सा वाला ये है ये दंत है। तो इस प्रकार से सत्तर जो परसेंट लोगों ने बताया है वो सा बताया है, षटकोण वाला तो सही बताया है, ये सा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कंठय व्यंजन आपको बताना था, तो कंठय व्यंजन कौन से होते हैं? वर्ग का जो प्रथम होता है का वर्ग, का वर्ग कैसा होता है? कंठय होता है। तो का वर्ग में आपको पता है कि इसमें गा आ रहा है, का वर्ग का जो गा अक्षर है वो क्या है? कंठय ध्वनि कहलाएगी। नेक्स्ट इसमें देखें तो यहाँ पर आज के अपने जो प्रश्न हैं वो पूर्ण होते हैं। दोस्तों कम से कम पचास परसेंट लोगों ने सभी जो है प्रश्नों के उत्तर गलत बताए हैं। तो यहाँ पर आप सभी को बहुत भयंकर तैयारी करने की आवश्यकता है और इसी तरह से बने रहें, निरंतर इसी तरह से अभ्यास करवाया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं। इतने कठिन प्रश्नों को बहुत ही आसान तरीके से आपको बताया जा रहा है और आपको अभ्यास करवाया जा रहा है। तो दोस्तों वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।